पंजाब दौरे पर पहुंचे बागेश्वर धाम के धीरेंद्र शास्त्री फिर विवादों में घिर गए हैं। उन पर केस दर्ज करने की मांग उठी है। धीरेंद्र शास्त्री तीन दिन तक पठानकोट में रुके। इस बीच ईसाई समुदाय ने उनके बयान पर आपत्ति जताई है। पंजाब के गुरदासपुर में ईसाई समुदाय के लोग बागेश्वर धाम के प्रमुख धीरेंद्र शास्त्री के बयान पर नाराजगी जताई। रेलवे बोर्ड ने दीपावली से पहले अपने कर्मचारियों को तोहफा दिया है। बोर्ड ने महंगाई भत्ता चार फीसदी बढ़ाने की घोषणा की है। अब रेल कर्मियों का महंगाई भत्ता बढ़कर मूल वेतन का छियालीस प्रतिशत हो जाएगा। पहले कर्मचारियों को मूल वेतन का बयालीस प्रतिशत डीए मिलता था। डीए में वृद्धि एक जुलाई 2023 से प्रभावित होगी और कर्मचारियों को बढ़ा हुआ डीए एरियर के साथ अगले वेतन में मिलेगा। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने मंगलवार को विजयदशमी के मौके पर नागपुर में दशहरा रैली का आयोजन किया। इस दौरान संघ के सदस्यों ने नागपुर में पथ संचलन का आयोजन किया। इस अवसर पर आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत और गायक शंकर महादेवन भी मौजूद रहे। इसके बाद भागवत ने महादेवन का संघ मुख्यालय में भी स्वागत किया। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष डेनिस फ्रांसिस ने दसवें आपातकालीन विशेष सत्र के लिए एक घोषणा की है। उन्होंने सोशल मीडिया के जरिए इस विशेष सत्र को फिर से शुरू करने पर सदस्य राज्यों के अनुरोध के बाद वह आपातकालीन विशेष सत्र बुलाएंगे। अगर आप भी 29 अक्टूबर को इकाना स्टेडियम में भारत इंग्लैंड के बीच होने वाले क्रिकेट विश्व कप के मैच के टिकट के लिए वेबसाइट खंगाल रहे हैं तो सावधान हो जाएं। फर्जी वेबसाइट I C C W शून्य world cup tickets dot com पर इसके टिकट के नाम पर झांसा देकर वसूली की जा रही है। ईमेल एड्रेस और अन्य डाटा जुटाकर टिकटों को बताए पते पर शीघ्र भेजने का आश्वासन देकर पैसे वसूले जा रहे हैं। शातिर लिंक के जरिए फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया माध्यमों पर इसका प्रचार भी कर रहे हैं। उधर उत्तर प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन ने इस साइट को फर्जी बताया है। और ऐसी डेली न्यूज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं।